सुजानपुर नगर परिषद के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पद पर खींचातानी के बाद अध्यक्ष कांग्रेस का तो उपाध्यक्ष भाजपा का बन गया, लेकिन इस सारे प्रकरण के पीछे हुए घटनाक्रम पर विधायक राजेन्द्र राणा ने भाजपा सुजानपुर के पदाधिकारियों पर गंभीर आरोप लगाए हैं। राणा ने पत्रकारों से बातचीत में सुजानपुर भाजपा पर अपने ही पार्षद को डराने धमकाने के अलावा अमानवीय व्यवहार करने और मेरे खिलाफ अगवा करने का केस बनाने के आरोप लगाए हैं। नगर परिषद में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पद पर फिल्मी स्टाइल में भाजपा के नुमाइंदों के द्वारा षड्यंत्र रचने की साजिश पर सुजानपुर के विधायक राजेन्द्र राणा ने भाजपा पर तीखे आरोप लगाए हैं। राणा ने कहा कि जिस तरह से भाजपा के लोगों के द्वारा वार्ड नंबर छह के पार्षद पर दबाव बनाया, किडनैपिंग का मामला दर्ज करवाने के लिए कहा गया है, जो कि निंदनीय है। उन्होंने कहा कि वर्ष 2017 में भी चुनावों में सुजानपुर की जनता को डराया गया था। उन्होंने कहा कि अगर मुख्यमंत्री धूमल बनते तो ये भाजपा के गुंडे लोगों का जीना दूभर कर देते हैं।
ऐसा है कि ये जो नगर परिषद का सुजानपुर में चुनाव हुआ है, इसमें चार भारतीय जनता पार्टी के जो कैंडिडेट थे वो जीत के आए थे और चार ही कांग्रेस पार्टी के जीत कर आए थे। एक इंडिपेंडेंट था जो कि जिसकी जो आइडियोलॉजी थी वो कांग्रेस की थी। जैसे ही रिजल्ट निकला उसके बाद जो है इंडिपेंडेंट जो थे उनको भारतीय जनता पार्टी ने अपनी पास लेके उसको ज्वाइन करवा लिया। और <clears throat> अब जो नतीजा आया है उसमें अध्यक्ष जो बने हैं वो कांग्रेस के बने हैं और उपाध्यक्ष जो हैं वो इंडिपेंडेंट जो है वो बने हैं। देखिए ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी के एक जो पार्षद हैं वो अपने परिवार के साथ मुझे मिलने के लिए आए थे। उन्होंने मुझे अप्रोच किया और मुझे बड़ी दुख के साथ ये बताना पड़ रहा है कि एक व्यक्ति मेरे पास आता है, अपने परिवार के साथ आता है, बच्चों के साथ आता है और पीछे से भारतीय जनता पार्टी के, जिसको मैं कह सकता हूं कि सरकारी स्पॉन्सर्ड गुंडाज, वो जो हैं वहां पर उसके परिवार को तंग करते हैं और तंग ही नहीं करते हैं बल्कि धमकियां दी जाती हैं। उनके रात को उनके जो हैं वो दरवाजे जो हैं उनको लातें मारी जाती हैं और उनके फादर को जो है वो दुकान पे जाके धमकाया जाता है। उनकी मदर को जो है वहां से उठाकर पुलिस स्टेशन में खुद भाजपा के जो लोग हैं उन्होंने दरखास्त लिख के मुझे जो है इम्प्लीट इम्प्लीकेट करने की कोशिश करते हैं। देखिए, विधायक पूरे चुनाव क्षेत्र का है, और विधायक को कोई भाजपा या कांग्रेस का ही लोग मिलने नहीं आते हैं, सभी लोग मिलने के लिए आते हैं। और मुझे विधायक के नाते वो भी व्यक्ति मिलने के लिए आए थे और इन्होंने जो है प्रयास किया और उसके बाद जो है उसको धमकाया गया, टेलीफोन पे उससे बात हुई और ऐसे यहाँ पर जो है फिल्मी स्टाइल में <clears throat> जो है यहाँ पर ऐसी गुंडागर्दी हुई। वो व्यक्ति परिवार के साथ मेरे पास आया, मेरे पास बैठा, चाय पी, मैं नीचे कोई उनके जानकार थे मेरे गांव में, उनको मिलने के लिए गए और वहाँ उससे टेलीफोन पे बात हुई। तीन गाड़ियाँ आती हैं इनकी और तीन गाड़ियों में इनके जो है भाजपा के सरकारी, जिसको कहते हैं कि सरकारी स्पॉन्सर्ड स्पॉन्सर्ड गुंडा, वो उसको फिल्मी स्टाइल से उठा के लेके जाते हैं और गाड़ी में ऐसे धकेल के फेंकते हैं कि जैसे ट्रक में सामान फेंका जाता है। अमानवीय व्यवहार उसके साथ लोगों ने होते हुए देखा। <clears throat> और मुझे बताया गया <clears throat> कि तीन गाड़ियां पुलिस की भी जो है साथ आती हैं और पर मेरे घर से लगभग पाँच छः सौ मीटर दूर गाड़ियां बताई गई। लोगों ने देखी हैं कि पुलिस की गाड़ियां भी, तीन गाड़ियां पुलिस के लोगों की भर के आई थी और उसको यहाँ से उठा के ले जाया जाता है <clears throat> और एक जगह किसी भाजपा समर्थित जो पार्षद थे उसके घर में रखा जाता है, अमानवीय व्यवहार किया जाता है, जो कि उसने मुझे खुद आज जो है बताया है। दूसरी बात, वहां पर पुलिस के पुलिस स्टेशन से आईओ को बुलाया जाता है और भाजपा के दो लोग उस नौजवान लड़के को ये दबाव बनाते हैं कि आप विधायक के खिलाफ किडनैपिंग का मामला दर्ज कराओ कि मुझे किडनैप किडनैप किया गया था। उसने ये कहा कि मैं पहले HAMIRPUR गया, फिर मैं पटलांदर गया, फिर विधायक जी के गांव में गया, तो क्या उसने कहा कि विधायक को मिलना कोई गुनाह हो गया? मैं ये कहना चाहता हूं कि जिस तरीके से भाजपा के लोगों ने <clears throat> उस व्यक्ति पर जो है वो दबाव बनाया और किडनैपिंग का मुकदमा दर्ज कराने का प्रयास किया गया और उसको डराया गया, धमकाया गया, परिवार को डराया धमकाया गया। ये यूपी और बिहार में तो ऐसे ऐसे किस्से सुनने को मिलते थे, परंतु आज सुजानपुर में इस तरह के किस्से हो रहे हैं। और मैं ये सीधे सीधे तौर पर कहना चाहता हूं कि 2017 का चुनाव भी हमने देखा है, तभी सुजानपुर के लोगों को भाजपा के लोगों ने बहुत सारा डराया धमकाया था। फिर से ये गुंडागर्दी इन्होंने शुरू कर दी है। अगर यहाँ, यहाँ पर मुख्यमंत्री जो है प्रेम कुमार धूमल बनते तो ये जो गुंडे पाल के रखे हैं ये तो लोगों को जीना हराम कर देते। जिस तरीके से विधायक को तो सब लोगों ने मिलने आना है, कोई मैंने यहाँ पर बोर्ड थोड़ी लगाया अपने गेट के बाहर कि भाई यहाँ पर सिर्फ कांग्रेस के लोग आए, भाजपा के ना आए। तो इसलिए बड़े बड़े शर्म की बात है, बड़े दुख की बात है। और इनका प्रयास रहा इनका प्रयास रहा कि किसी भी तरीके से विधायक जो है इस मामले में जो है बदनाम किया जाए और मुकदमा दर्ज करवाया जाए।
राजेन्द्र राणा ने कहा कि वर्ष 2009 में भाजपा सरकार ने भी आरोप लगाए थे, लेकिन उस समय भी सत्य की जीत हुई थी और अब सुजानपुर नगर परिषद में भी हुए सारे मामले में प्रशासन का सहयोग रहा है, लेकिन नगर परिषद के चुनावों में भाजपा को मुँह की खानी पड़ी है। उन्होंने कहा कि भाजपा के द्वारा जिस परिषद को उठाकर ले जाया गया था, उसी ने बाद में कांग्रेस को समर्थन दिया है, जिससे भाजपा का चेहरा बेनकाब हुआ है। राणा ने कहा कि इस सारे मामले से बहुत आहत व दुख हुआ है।
और मैं तो ऐसा भुगतभोगी हूँ। 2009 में जब भारतीय जनता पार्टी की हिमाचल प्रदेश की मैं सरकार थी, तब भी मेरे ऊपर बहुत सारे जो है एलिगेशन लगाने का इन लोगों ने कोशिश किया था, मुझे इम्प्लीकेट करने की कोशिश की गई थी, मुझे फंसाने की कोशिश की थी। तो उसमें भी सत्यामेव जयते की जीत हुई थी। डीजीपी को खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बोलना पड़ा था कि राजेंद्र राणा का इसमें कोई लेना देना नहीं है। और आज जो सारा एपिसोड हुआ है, मैं ये जरूर कहना चाहता हूँ कि पुलिस का जो रोल था वो बिल्कुल निष्पक्ष रहा है। पुलिस का जो रोल है, एडमिनिस्ट्रेशन का भी रोल बहुत अच्छा रहा है, कोई ऐसा नहीं है। परंतु एक नगर परिषद का चुनाव हो रहा है जिसमें इनको मुंह की खानी पड़ी है और वहां पर पुलिस, इस जो सुजानपुर जब कल मैं गया तो सुजानपुर तो पुलिस की छावनी बना हुआ था और जिस व्यक्ति को ये उठा के लेके गए उस व्यक्ति को एक घर में रखा गया और अमानवीय व्यवहार तो हुआ ही, और साथ में 25 लोग उसकी प्रोटेक्शन में बाहर पुलिस के लगाए गए। तो ये हिमाचल प्रदेश में ऐसी जो घटनाएं घट रही हैं, ये एक शांति प्रिय प्रदेश और एक देवभूमि होने के नाते यहाँ पर ऐसी चीज़ें जो है, मुझे लगता है कि ये चिंता का विषय है और ये सरकार की भी बदनामी का कारण बन रही है और आने वाले समाज समय के लिए भी समाज जो है इन बातों को लेकर चिंतित है, हम लोग भी चिंतित हैं। और मैं बड़ा आहत हूँ कि जो व्यक्ति सामाजिक व्यक्ति है, मैं लोगों की सेवा करता हूँ, जो व्यक्ति की चिंटी को पैर के नीचे आते देखकर उसको अपना पैर हटा लेता है, उसके ऊपर ऐसी चीज़ें ऐसी चीज़ें करने के लोग कोशिश कर रहे हैं, तो मुझे बहुत आहत तो हुआ ही हूँ और पर मैं चिंता भी बहुत कर रहा हूँ कि ये भाजपा के लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए था।
राजेन्द्र राणा ने बताया कि इस प्रकरण पर देर रात को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर से भी दूरभाष पर सारी बात बताई है और चिंता जाहिर की है कि हिमाचल जैसे शांतिप्रिय प्रदेश में भी इस तरह की घटनाएं होने से अगर विधायक सुरक्षित नहीं है तो आम आदमी की सुरक्षा पर सवाल खड़े हो रहे हैं।
ये, ये जो मेरे खिलाफ शिकायत करी गई है पुलिस में की गई है, वहाँ पर पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट कराई गई है कि भाई हमारा जो है वो लड़का जो है गुम हो गया है और उसके बाद यहाँ पर जो सारी चीज़ें हुई हैं, आप इसकी तहकीकात करना चाहें तो प्रशासन से आपकी और पुलिस से तहकीकात कर सकते हैं।
और ज़्यादा तहकीकात करनी है तो जिस व्यक्ति जिस व्यक्ति जो छः नंबर के पार्षद हैं, वो खुद इस बात को बयान कर देंगे कि उनके साथ क्या हुआ है। परंतु ये सच है, यहाँ छः जो मैंने अपनी आंखों से देखा है, तीन गाड़ियां पुलिस की जो है मेरे इलाके में घूम नाका लगा के खड़ी हो गई और तीन गाड़ियां उसको उठा के ले गई। कोई व्यक्ति अपनी मर्जी से, ये इंडिपेंडेंट देश है, डेमोक्रेटिक देश है, या मर्जी से कोई भी आदमी कहीं भी जा सकता है, घूम सकता है और ख़ास तौर पर एमएलए को मिलने के लिए कोई प्रतिबंध थोड़ी है किसी को। मैंने रात प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री को इसकी जानकारी दी थी कि आपके प्रदेश में बिहार और उत्तर प्रदेश ना बने, जिस तरीके से यहाँ पर सुजानपुर में घटना घटी है और भाजपा के स्पॉन्सर्ड गुंडे जो हैं उन्होंने ऐसी ऐसी वारदात को अंजाम दिया है, ये आने वाले समय के लिए, आने वाली पीढ़ी के लिए ये कोई अच्छे संकेत नहीं है। इसलिए ऐसी चीज़ों पर लगाम लगानी चाहिए और ऐसे जो गुंडे पाल के रखे हैं उन पर भी लगाम लगानी चाहिए। क्योंकि उठाएंगे। और दूसरा, डेमोक्रेटिक कंट्री है। कल जो चुनाव हुआ है उस व्यक्ति ने ज़रूर बोला है कि मेरे शरीर को ले गए, मेरे शरीर को उठा के ले गए, अमानवीय व्यवहार मेरे साथ हुआ, परंतु मेरी आत्मा और मेरे दिल को नहीं उठा के ले जा सकते। मेरी आत्मा जहां थी, जहां मेरा मन था, मैं वहीं गया। मेरा मन मेरा शरीर को ले गए, आत्मा को नहीं ले गए। आत्मा मेरी जहां थी मैं वहीं मैंने काम किया और चुनाव में नतीजे आपने देख ही लिए।